Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने ऑरा को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है आपके जीवन का Golden Time कब आएगा, आपका भाग्य आपका साथ कब देगा। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी condition के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं आपकी लाइफ का Golden Time कब आएगा, आपका भाग्य आपका साथ कब देगा। ये एक timeless reading है गाइस, तो आप जब भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। ओके, ये देखो dream, believe in your dream guys. आपको हो सकता है कि इन दिनों में कुछ सपने आ रहे हैं, ठीक है, फॉलो your intuition, और आपकी इंट्यूशन भी आपको साथ दे रही है गाइस। किसी मिरेकल के बारे में कह रही है। देखो डेफिनेटली गाइस आपकी लाइफ का Golden Time शुरू होने वाला है। ये पहला ही कार्ड देखो यहाँ पर गोल्डन गोल्डन सा बता रहा है कि कोई ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में हो रहा है जो वाकई में आपकी लाइफ में एक ना केवल मिरेकल को लेकर आएगा, आपके समय को बदलेगा गाइस। वक्त आपकी लाइफ में कुछ ऐसा वक्त लेकर आएगा जहाँ पर आपकी लाइफ के काफ़ी सारे मास्क उतरे। सबसे पहले आपके खुद को लेकर कि आपको जो डर है, खौफ है, या एक मन में इनसिक्योरिटी है कि आपके सपने पूरे नहीं हो सकते हैं, या फिर आपकी लाइफ में कभी अच्छा समय आएगा या नहीं आएगा। मिरेकल है गाइस, किस्मत है गाइस, कभी भी पक्ष में आ जाए, कभी भी अच्छे कर्म जो पहले कर रखे हैं ना उनका रिवॉर्ड अभी आपको मिल जाए। हम्म, देखो ये भी हो सकता है कि अभी आपके हाल ऐसे हैं कि बैठे बैठे आप सपने देख रहे हो या कुछ चीज़ों की सिर्फ कल्पना कर रहे हो, इमेजिनेशन कर रहे हो, हम्म, सोच रहे हो कि क्या ये कभी पूरी होंगी क्या, लाइ मतलब आप अपने आप को उसके काबिल नहीं मान रहे हो, लेकिन आपको नहीं पता है कि आप उसके काबिल हो या नहीं हो। कभी-कभी यही होता है गाइस कि डेस्टिनी खुद क्या करती है, किसी बंदे को वहां से हटा देती है। आपकी डेस्टिनी कुछ और है, आप जहां अभी हो ना, जिस सिचुएशन में अभी हो ना, वहां पर नहीं रहोगे हमेशा के लिए। यहाँ पर देखो, समझने की कोशिश करना, यहाँ बटरफ्लाईज ही नजर आ रही है और यहाँ पर भी बटरफ्लाईज नजर आ रही है। आपकी लाइफ का वो ट्रांसफॉर्मेशन जहां पर आप पर नियंत्रण बहुत किए गए ना, वहां पर ये ज्वालामुखी कह सकते हैं गाइस। जो इच्छाओं का दमन होते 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 अब ऐसे ज्वालामुखी विस्फोट होगी कि आपकी आपकी सारी इच्छाओं की पूर्ति होगी। कहा ना, मास्क खूब सारे उतरेंगे, कितनी सारी मून की एनर्जी है गाइस। संसार का हक, हर सुख पाने की अधिकार आप हक जो है वो रखते हो।
आपके सपने पूरे होंगे। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि किसी के सपने ऐसे छूट गए हैं जो अभी लगता है कि नहीं पूरे नहीं हो सकते। बिलीव करो, इन दिनों में जो सपने आ रहे हैं, सेलिब्रेशन का हो सकता है सपना आए आपको, किसी की शादी ब्याह का हो सकता है कि आपको सपना आए। ये आपको एक मिरेकल की ओर इंडिकेट कर रहा है गाइस कि आपकी लाइफ में कोई ट्रांसफॉर्मेशन के साथ मिरेकल आ रहा है। आपकी खूबसूरती में देखना गाइस, आकर्षण क्षमता में देखना। अभी आपको, आप आईने में देखने की कोशिश क्या करो गाइस कि कहीं ना कहीं आप में वो आकर्षण क्षमता आ रही है या नहीं आ रही है, या लोगों की नज़रें आप पर ठहर रही है या ठहर, नहीं ठहर रही है, या आपके हाथों में जो वो कटी फटी लकीरें थी वो साफ सुथरी हो रही है या नहीं हो रही है। ये जब हमारा भाग्य हमारा साथ देने वाला होता है ना गाइस, हमारी लाइफ में जो गोल्डन पीरियड आता है ना, गोल्डन समय जो आता है, टाइम जो आता है ना, उसके बारे में बात करता है कि हमारा भाग्य हमें हमारा साथ देगा, हमारे लिए मिरेकल लेकर आएगा, हमारे हक की नसीब की खुशियाँ हमारे पास लेकर आएगा। ये तब आता है। आउल क्या कहता है कि अपनी इंट्यूशन को समझो, आपकी इंट्यूशन भी कुछ सीक्रेटली आपको कुछ कहना चाह रही है गाइस। सपने भी आ रहे हैं, इंट्यूशन भी बता रही है भाई कुछ लाइफ में होने वाला है, और अभी आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन भी चल रहा है। ये जो आपका अच्छा समय आने वाला है ना, Golden Time, गोल्डन चांस भी कह सकते हैं गाइस। कोई मौका भी आ सकता है जो आपके सपने को साकार करने में बहुत अहम भूमिका निभाए। हम्म? ये जो आपके, आपकी लाइफ का Golden Time आ रहा है ना, इससे कुछ महीनों पहले तक में आपने बहुत तकलीफें झेली है गाइस। ये भी कह सकते हैं कि तकलीफ हो सकती है, ये टावर मोमेंट हो सकता है तीन चार साल के दरमियान में कि आपने ऐसा बुरा फेस किया है कि जिससे बस प्राण ना निकले, बस इतनी सी कहते हैं ना कि कसर बाकी रह गई, बाकी आप इतने निराश और हताश हो गए, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ को लेकर हो, प्रोफेशनल लाइफ को लेकर हो। लेकिन ये चीज़ें घटित क्यों हुई? जैसा कहा ना कि कभी-कभी कोई बुरी परिस्थिति इस वजह से घटित होती है कि लाइफ में कुछ अच्छी ब्लेसिंग आने वाली होती है। ये उस बात को लेकर मुखौटा उतरा जो अभी आपको दिख रहा है ना कि परेशानी क्रिएट हो रखी है, प्रॉब्लम चल रही है लाइफ में, अच्छा वातावरण नहीं चल रहा है, ये एक मुखौटा है बुरी परिस्थितियों का, ये शीघ्र उतरने वाला है और कहीं ना कहीं आपका दिल जानता है। कितनी भी बुरी या विकट परिस्थितियाँ क्यों ना हो, आपका मन अंदर से कह रहा है कि सब कुछ ठीक होने वाला है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। बर्ड्स भी हो सकती है कि बहुत ज़्यादा कहते हैं ना कि आपके छत पर आकर आप जब बैठे हुए हो ना, चहचहाना कुछ करना ऐसा, वो आपको मैसेज दे रही है गाइस। या आपके घर में बर्ड्स होगी जो आप उधर उनके पास से निकलते हो ना, गुजरते हो ना, तो उनका बोलना स्टार्ट हो जाता है, चहचहाना स्टार्ट हो जाता है।
कहीं ना कहीं आपका, आप ध्यान जो है ना उनकी तरफ जाता है। कहने का मतलब ये है, ये सब चीज़ें आपके साथ हो रही है। सीक्रेटली एक बात कहूँ, आपकी लाइफ में मिरेकल बन रहा है गाइस, मानो ना मानो, आपकी लाइफ को चेंज करने वाला समय जो है ना आपकी लाइफ में आ रहा है। बड़े चेंज होंगे गाइस, आपको नंबर फाइव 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 ट्रिपल फाइव नज़र आ रहे होंगे। अभी इन दिनों में एक चीज़ आपके साथ हुई होगी, कुछ लोगों से दूरी आपकी बनना, कुछ लोगों से मन मुटाव होना, कुछ लोगों से झगड़े होना, और वो भी बड़े लेवल पर। ऐसा नहीं कि छोटा बड़ा कि हाँ आज हुआ कल दो चार दिन बाद में ठीक फिर से ना, एक जो डिस्टेंस बन जाए ना ऐसे झगड़े। ये नहीं कह रही कि मतलब आ, परेशान करना, रिश्तों को तोड़ने वाले ना, वो नहीं, लेकिन एक होता है गाइस कि थोड़ा इस तरीके की दूरी का बनना कि वो अगर कोई खुशी आपकी लाइफ में आ रही है ना तो ऐसे लोगों की एनर्जी आप पर इफेक्ट ना डाले, ऐसे लोगों की एनर्जी आपको भ्रमित ना करे वो कि आप आती हुई ब्लेसिंग को ठुकरा दो, है ना। कभी कभी एनर्जी का इतना प्रभाव पड़ता है गाइस कि हमारे आसपास में कोई नेगेटिव एनर्जी होती है हमें पता ही नहीं चलता। हो सकता है कुछ कार्मिक रिलेशनशिप आपकी लाइफ में ऐसे रहे होंगे जिनसे आपका डिस्टेंस मेंटेन हुआ है। डेफिनेटली आपको आपका दिल भी दुखाया गया है अभी इन दिनों में, आपके साथ कोई बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन भी चल रहा है, हो सकता है कोई ड्यूटी भी आपकी है उसको भी निभाना है। मतलब एक मास्क तो खुद का भी लगा हुआ है कि दुखी हो लेकिन बाहर आपको शो करना है कि सब कुछ ठीक है। और ऐसे बच्चे की प्रशंसा तो मालिक भी करते हैं और ऐसे बच्चे को बड़ा रिवॉर्ड तो मालिक भी देते हैं अपनी आशीषों के साथ, हम्म कि लो बेटा अपने साहस का रिवॉर्ड लो। और ऐसे मामलों में मालिक खुद हमारी तरफ से आते हैं, कोई भी परिस्थिति क्यों ना बननी हो, मालिक खुद हमारी लाइफ की बागडोर संभाल लेते हैं। यहाँ मैं एक बात कहूँ कि आपकी लाइफ का इतना अच्छा समय आने वाला है, Golden Time आने वाला है, सच में Golden Time ही है गाइज। और ये आपके मुंह से भी निकलेगा कि मेरी लाइफ का इतना अच्छा, इतना शुभ समय आया कि मेरे काम जल्दी से बनने लगे, शीघ्रता से बनने लगे, मेरी लाइफ आसान होने लगी। आपकी किस्मत में, आपके भाग्य में कौन सी खुशी लिखी है वो कैसे उमड़ कर आपके पास आती है। ये कहा ना, गुपचुप तरीके से देखना, सीक्रेटली आपके लिए मिरेकल बना। नंबर फाइव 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 की एनर्जी क्या कहते हैं, ऐसे मौके पर आपकी लाइफ में कोई मिरेकल होना आप उम्मीद भी नहीं कर रहे हो। आप बैठे हो और बैठे बैठे आपको कोई इतनी बड़ी गुड न्यूज़ मिल जाना, इतनी अच्छी खुशी मिल जाना, कोई इतना बड़ा मैसेज मिल जाना, ब्लेसिंग मिल जाना, आपकी खुशी का कोई ठिकाना ना रहे। और ये एक परसेंट भी झूठ नहीं है गाइस। फिनेंशियल तौर पर देखना सक्सेस आपको कितनी बड़ी मिलती है। हम्म लाइफ आसान होने जा रही है गाइस।
ये कहा ना वीनस भी आपका अच्छा हो रहा है सफलता के लिए। देखो मिरेकल को खुद आकर्षित कर रहे हो, हम्म, खुशियों के चुंबक बनकर बैठे हो कि खुशियां खुद ब खुद आपकी ओर आकर्षित हो जाए। पीकॉक की एनर्जी, पीकॉक की एनर्जी क्या कहती है, यहाँ पर कहा जा रहा है फॉलो योर इंट्यूशन। आपका मन जो है ना वो अंदर से नाच रहा होगा गाइस, या कहीं ना कहीं हल्का फुल्का ही सही, चाहे कैसी भी परिस्थिति हो गाइस, मन दुखी भी होता है लेकिन अंदर से खुद ही मन जो है ना वो सांत्वना दे जाता है कि शांत हो जाओ, अभी थोड़े टाइम की बात है, सारी परिस्थितियाँ काबू में आने वाली है, सब कुछ ठीक होने वाला है। मतलब कहीं ना कहीं अपनी मैजिशियन वाली एनर्जी जो है ना वो आप में प्रस्फुटित होने लगे है। यहाँ पर एक प्रस्फुटन की बात लग रही है गाइस कि कुछ दबा हुआ सा है, कुछ छुपा हुआ सा है, कुछ चीज़ें ऐसी है जो खुलकर आपके सामने आना, पर्दा हटना कुछ चीज़ों में से। हो सकता है कुछ बुरे लोग जो आपके मार्ग में, आपकी खुशियों में बाधा उत्पन्न करने की कोशिश कर रहे हैं, उनका मुखौटा उतरा उतरना, ठीक है। या फिर आपके नसीब में कुछ ऐसी खुशी है जिस जो एक डिवाइन टाइम के लिए अटकी हुई थी, वो आपके सामने आ जाना, वो आपको मिल जाना, ये भी हो सकता है। तो पीकॉक की एनर्जी आपकी आती हुई खुशी के बारे में आपको आगाह कर रही है गाइस कि आपका कोई सपना है, वो सपना पूरा होने वाला है। हो सकता है आप अपनी लाइफ में कुछ अचीव करना चाहते हो, हम्म, या आपने कोई सपना सोच रखा है कि आपको अपनी लाइफ में कुछ कुछ हासिल करना है, कोई मकसद है आपकी लाइफ का, वो पर्पस समझ लेना, या आपने जो सोचा हुआ टारगेट बना रखा है उस वो प्राप्त कर लेना। हम्म, कहीं ना कहीं कह लो गाइस कि ये गोल्डन समय जो आ रहा है ना, ये आपकी बुद्धि का, आपकी समझ का परिणाम है गाइस कि किस स्थान पर आप आपने चुप्पी साधी है बहुत सारी चीज़ों को सहन करते हुए, और कुछ चीज़ों पर आपने अपने बुद्धि के आधार पर जो रिएक्ट किया है ना, कहीं ना कहीं वही आपकी किस्मत को बना रहा है गाइस। आपकी बुद्धि जो है ना वो आपको बहुत बहुत सपोर्ट करेगी गाइस आने वाले समय में। मिरेकल डेफिनेटली बन रहा है, उम्मीद लगाकर बैठ सकते हो गाइस। और अभी इन दिनों में अगर सपना आ रहा है कोई अच्छा, मॉर्निंग में तीन से पाँच बजे के बीच में, डेफिनेटली वो साकार होगा। इन दिनों में आपको बटरफ्लाइज बहुत ज़्यादा नज़र आएगी, आपको वाइट कलर का फ्लावर जो है ना ये बहुत ज़्यादा नज़र आएगा। रेडी रहो गाइस कुछ अच्छा होने के लिए। आपके मुंह से खुद से निकलेगा कि देखो मेरी लाइफ का Golden Time चल रहा है, समय अच्छा चल रहा है मेरा, मेरे काम बन रहे। इंट्यूशन यहाँ पर भी कहा जा रहा है, आपकी अंतरात्मा कह रही है गाइस, चीख चीख कर कह रही है आपकी कोई विश पूरी होने वाली है। बर्ड्स आपको बहुत ज़्यादा संकेत दे रही है, सबसे ज़्यादा आपको बर्ड्स से, आपके इंट्यूशन से और आपको अपने आपके सपनों के थ्रू कोई संकेत मिल रहे हैं। इन दिनों में क्या सपने आ रहे हैं उनको सर्च कर कर उनका मीनिंग जानने की कोशिश करो कि इसका मतलब क्या है।
हम्म डेफिनेटली कोई सपना ऐसा आ रहा है गाइस जो आपको रेडी कर रहा है, किसके लिए रेडी रहो। हो सकता है आपको इन दिनों में रोना बहुत आ रहा है, या जिनकी भी पूजा करते हो उनके सामने बैठते हो ना, तो आपकी तकलीफ आपके आंसुओं के द्वारा निकल कर आ रही है। मालिक सहन नहीं हो रहा है, मालिक कह रहे सहन करने वाली बात ही नहीं है बेटा, अभी तो परिस्थिति सब काबू में आ रही है, अभी तो सब कुछ अच्छा होने का समय है और आप रोने वाली स्थिति में आ गए। क्यों हो रहे हो ऐसे? इंट्यूशन पर ट्रस्ट करो, जो आपके मन में हल्का सा होता है ना, एक इल्यूजन को छोड़कर कि लाइफ में अच्छा होने वाला है, परिस्थितियाँ कैसे भी हो मालिक मेरा सपोर्ट करेंगे, मेरा साथ देंगे, मेरी ओर से है मालिक, मेरा ध्यान रखते हैं, रखते हैं या नहीं रखते हैं, जस्टिस करते हैं या नहीं करते हैं। इस बार क्यों नहीं करेंगे? इस बार बहुत बड़ा सपना सच कर रहे हैं, हम्म सारी परेशानियों का अंत कर रहे हैं। ये बेवजह आपको मन करता ना नींद करने का ज़्यादा, इससे उठो, जागते हुए सोते रहते हो लेकिन नींद करते, नींद करने की कोशिश करते रहते हो। परेशान मत हो गाइस, ये सब संकेत समझ में आता है कि कितने परेशान हो, टाइम बस बिताने की कोशिश में लग रहे हो, ऐसा मत करो। बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत बड़ा मिरेकल, बहुत बड़ा Golden Time आ रहा है आपकी लाइफ में। सारे काम बनवा देगा, जितने भी काम आधे अधूरे रखे हैं, जो भी सपने अधूरे रखे हैं ना, सब पूरे हो जाने हैं, ठीक है ना। मे बी मुझे ऐसा लगता है, सच कहूँ, क्योंकि यहाँ पर आउल की एनर्जी आई है और यहाँ पर भी कहा जा रहा है, मतलब एकदम कहते हैं ना लग्जरी लाइफ का जीना, तो किसी के लिए ये मैसेज ज़रूरी है, ज़रूर है कि आपकी कुंडली में शायद राजयोग बन रहा है गाइस। और एक और बात लग रही है, मुझे ऐसा लगता है गाइस अभी इन दिनों में आपको अपनी कुंडली को चेक करवाना चाहिए। कुछ चीज़ें ऐसे सीक्रेट है, अगर आपको, आपको सुनने को मिलेगी ना, आपको मन बहुत खुश रहेगा। मुझे ऐसा लगता है कुछ दशाएं आप, आप पर से उतरी है, डेफिनेटली उतरी है, है ना। कुछ आपके द्वारा भूले भटके ही सही, अनजाने में ही सही, अगर कोई बुरे कर्म हो गए ना, तो आपने अपने कर्मों का रिलीज़ किया है, बुरे कर्मों को रिलीज़ किया है, और कुछ ब्लेसिंग के लिए अच्छे कर्म जो आपने पहले बनाए रखे थे ना, ये उन्हीं का परिणाम है गाइस। जो कहता ना आपको पता भी नहीं है और धीरे धीरे आपकी पीठ के पीछे, मतलब कह सकते हैं आप अनजान है कुछ सिचुएशन से, और ऐसी सिचुएशन आपकी लाइफ में बनने वाले, ऐसा मिरेकल आपकी लाइफ में बनने वाला है गाइस। आपको बड़ी विचित्र विचित्र चीज़ें ही नजर आएंगी देखना। हम्म, कुछ अ-, अलग ही होगा आपके साथ, कुछ अच्छा डेफिनेटली होगा, मानकर चलना।
आर्कएंजल राफेल, आपकी आत्मा, आपका मन, आपका दिमाग, आपकी बॉडी, सब कुछ हील हो जाना है गाइस। तकलीफ का एक कोना भी जो है ना आप में शेष नहीं रहेगा। गोल्डन पीरियड तो वही होता है ना कि हमारी तकलीफों को पूरा तरीके से ख़त्म कर दे, घाव तक को भर दे, निशान तक बाकी ना रखे। हम्म, वो गोल्डन पीरियड शुरू होने वाला है गाइस। बड़ा जस्टिस भी होगा आपके साथ। ब्लू कलर के बटरफ्लाई का नज़र आना, ब्लू कलर बहुत ज़्यादा नज़र आना, ठीक है, ये भी बहुत बड़े जस्टिस की बात कर रहा है कि जिस अन्याय को लेकर मन में दुख भाव है ना आपके, कि इतना बड़ा अन्याय आपके साथ हो गया, किसी ने आपका हक छीनने की कोशिश की है, अब देखो, हम्म, अब खुशी आपके पीछे पीछे आएगी, देखना। अब देखो न्याय कितना बड़ा होता है आपके साथ। हम्म, सफलता की सीढ़ियों पर पहुंचोगे, देखना आप, खूब मान सम्मान मिलेगा, रियलाइजेशन कर पाओगे आप अपना, अपनी काबिलियत का। हम्म, क्या आप में वो काबिलियत है, आप अपना सपना पूरा कर सको, साकार कर पाओ। डेफिनेटली गोल्डन पीरियड आ रहा है गाइस आपकी लाइफ का। ये देखो good fortune, oh my god, ये अब क्या कमी है भाई इसमें। यहाँ पर भी देखो कहा ना, मुझे ऐसा फील हो रहा है गाइस कि आपकी लाइफ में एक नहीं दो मिरेकल की संभावना बन रही है, एक के साथ एक, कहता ना फ्री <laughs> बिल्कुल कि एक मिरेकल होगा और हाथों हाथ कहता ना कुछ समय बाद में आपकी लाइफ में एक और मिरेकल बन जाएगा। मतलब अगर कुछ लोगों की लाइफ में ऐसा चल रहा है, पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों को लेकर, मतलब कैरियर और शादी दोनों को लेकर आपका भाग्य का एक इतना बड़ा धमाकेदार तरीके से सपोर्ट मिल जाना, उसके बारे में कहा जा रहा। दूसरा ये कहा जा रहा है कि जिनके साथ अन्याय हुआ है उनके साथ न्याय होने की बहुत बड़ी संभावना लग रही है गाइस। एक और मैं बात कहना चाहूँगी कि आपकी लाइफ में आप मैजिक को इन्वाइट कर रहे हो तो बस मैजिक को इन्वाइट करो, ब्लेसिंग को इन्वाइट करो गाइस। बिल्कुल नेगेटिव सोचने वाली बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। आपकी इच्छा शक्ति को प्रबल रखो, जो भी मैनिफेस्ट आपने किया है वो मैनिफेस्ट होता हुआ नजर आ रहा है गाइस। इस वजह से कहा जा रहा है कि ओवर थिंकिंग अगर दिमाग में आती है ना, रिलीज कर दो। अभी आप जो भी सोचोगे ना आपकी लाइफ में वो फलीभूत होगा, तो अच्छा सोचना और पहले ही मालिक को प्रे कर देना कि मालिक अगर अनजाने में हमारे दिमाग में पास्ट की कोई एनर्जी आ जाती है तो वो फलीभूत ना हो, है ना, मेरी एनर्जी की इतनी प्रोटेक्शन कर देना। क्योंकि इंसान है गाइस, कभी-कभी जो तकलीफ भोगी हुई होती है ना तो वो दिमाग में आ जाती है, है ना। तो पहले ये प्रे कर देना ताकि आपका मन जो है ना उस बात को समझे हुए रहे कि आपने अगर कोई बुरी चीज़ महसूस कर ली है या आपकी पास्ट की एनर्जी फिर से आपके सामने आई है तो वो फलेगी नहीं, है ना जी। गुड फॉर्चून आ रहा है, भाग्य का साथ मिलना, नसीब का साथ मिलना, आपका खुद की एनर्जी का आपको साथ मिलना और मालिक का तो है ही गाइस। कोई बहुत बड़ी यात्रा का की प्लानिंग आप कर रहे हो कि आपकी ये विश पूरी हो जाए ना, तो ये यात्रा करनी है मालिक की, यहाँ पर जाना है, ठीक है, वहाँ की संभावना भी बन रही है गाइस। और वहाँ की संभावना कब बनेगी? जब आपका ये सपना पूरा होगा, ये ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में आएगा। कितनी मालिक की ब्लेसिंग है गाइस, आप अकेले हो ही नहीं, इतना अकेलापन फील कर रहे हो। अगर मोटापे को लेकर परेशान हो ना, ये आपकी दिक्कत दूर होने वाली है गाइस। या अगर दवाई आपको नहीं लग रही है, आपकी हेल्थ पर कोई असर नहीं हो रहा है, तो आपको दवाई लगेगी। मतलब कहता ना कि आपको जल्दी ठीक करने के लिए रिकवरी आपकी हेल्थ को लेकर होने की संभावनाएं लग रही है गाइस। आप कह सकते हैं गाइस कि आपका स्वस्थ रहना, आपका खुश रहना, मन की Healing मिलना, कहा ना आत्मा बॉडी सबको लेकर Healing आपको मिले, ऐसी कृपा आप पर हो रही है गाइस। जो भी नेगेटिविटी के बादल है वो सारे कट रहे हैं। देखो कहाँ यहाँ पर नेगेटिविटी की और यहाँ पर कितना पॉजिटिविटी, वो मिरेकल ही इस तरीके का आपकी लाइफ में आए जो आपकी लाइफ को सकारात्मक कर दे, मेजर चेंज की तरफ लाइफ बढ़, लाइफ बढ़ रही है। कहा ना फाइव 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 ये नजर आना। फाइव का मतलब क्या है? अचानक कोई ब्लेसिंग मिल जाना, कोई मिरेकल जैसा बन जाना लाइफ में, ऐसी परिस्थितियाँ बनना, ठीक है, या अचानक ट्रैवल हो जाना, या अचानक शिफ्ट होना, कोई चीज़ ऐसी जो एक चेंज की तरफ इंडिकेट करती है कि कोई चेंज आपकी लाइफ में अचानक आ जाना जिसकी उम्मीद आपने नहीं की है, ठीक है। और फाइव फाइव की एनर्जी कहती है कि कैसी भी बुरी परिस्थिति क्यों ना हो, जहाँ पर आप थक गए हो और खुद ने हार मान ली है ना, वहाँ पर डिवाइन आपके लिए जीत लेकर आते हैं। फाइव फाइव की एनर्जी आपको उस और बताती है कि किसी के प्राण निकल गए हो उसमें प्राण वापस भर देना मैजिक के द्वारा, मिरेकल के द्वारा, वो जादू की छड़ी चलाना। और ट्रिपल फाइव की एनर्जी कहती है एक बहुत बड़ी सफलता। ट्रिपल फाइव की एनर्जी कहती है बहुत बड़ी सफलता, बहुत बड़ी विक्ट्री गाइस, जो आपने तो सोची भी नहीं होगी लेकिन मालिक ने आपके लिए सोची। हम्म, गुड फॉर्चून, इसको ध्यान में, एंजल ऑफ मिरेकल गाइस, ये देखो कहा ना, मान कर चलना, प्रेयर करना गाइस कि ये मिरेकल जो, अ, आपको आपका दिल कह रहा है ना, ये बिल्कुल होगा और डेफिनेटली होगा। आपका मन कह रहा है, मस्तिष्क कह रहा है, दो चीज़ों के बारे में कह रहा है कि मालिक मेरे साथ बहुत बड़ा जस्टिस करेंगे, मालिक मेरे साथ बहुत बड़ा मिरेकल करेंगे, डेफिनेटली डेफिनेटली करेंगे। यहाँ पर तीन चार बार एक ही चीज़ के बारे में, और यहाँ कहा जा रहा है कि सीक्रेटली आपकी अंतरात्मा को भी पता, आपकी इनर वॉइस जो है ना वो भी आपको कहती है।
कि परेशान होने वाली सिचुएशन नहीं है, खुश होने वाली सिचुएशन है, चाहे कैसी भी परिस्थितियाँ दिख रही है। ये कब बदल जाएगी, कब एक टर्न ले लेगी, कब अच्छा वातावरण बन जाएगा, कुछ नहीं कह सकते। आप अभी किसी चीज़ के पीछे पीछे भाग रहे हो, आने वाले समय में वही चीज़ आपके पीछे पीछे भागेगी। चाहे कोई इंसान है जो अभी आपके लगाव को नहीं समझ रहे हैं या अभी आप उनको लेकर दुखी हो, आपका अटैचमेंट है उनसे और हो सकता है डिस्टेंस बना है, अभी वो आपकी भावनाओं की या आपकी कदर नहीं कर रहे हैं, थोड़ा समय बीत जाने दो गाइस। मिरेकल इस तरीके का होता है, वो इंसान आपके पीछे पीछे आते हैं, सारी कदर होगी आपकी, है ना। डेस्टिनी ने एक बार आपको किसी से दूर किया है, किसी को अपनी गलती का एहसास करवाने के लिए, किसी को आपकी वैल्यू को समझाने के लिए, है ना। किसी ने गलतफहमी का मुखौटा बना रखा था गाइस। होता है ना कि कोई वैल्यू वाली कोई इंसान होता है, उनकी वैल्यू नहीं की जाती तो डेस्टिनी एक बार ये करते हैं गाइस। हम्म, अब जो खुशी आपको मिलेगी या किसी को अपनी गलती का एहसास होगा, किसी को आपकी कदर होगी ना, वो ताउम्र के लिए होगी, है ना। अब आप में अगर कोई खोने वाला भाव है किसी भी बात को लेकर, चाहे अपनों को लेकर, उनकी आयु को लेकर, अपने काम को लेकर, या कोई भी बात, उससे, उस डर से दूर हो जाना, हम्म, खुश रहने की कोशिश करना, क्योंकि यहाँ पर कहा जा रहा है कि अब आपकी लाइफ में खोने वाली बात या परिस्थितियाँ शेष नहीं रही है। अब आपकी लाइफ में एक तो रिकवरी और नई नई अपॉर्चुनिटी, नई नई एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी और मेजर चेंज की तरफ आपकी लाइफ आगे बढ़ रही है। तो खोना अब पॉसिबल नहीं है, लेकिन अब पाना लाइफ में वो पॉसिबल है। यहाँ पर कहा जा रहा है open your heart and expect a miracle. अपने दिल को खुला रखो गाइस, और मॉर्निंग में उठते ही बोलो कि आज मेरी लाइफ में मिरेकल करने के लिए धन्यवाद मालिक। क्या पता आज बोलो और आज ही हो जाए। हम्म, द हाई प्रीस्टेस, आपके इमोशंस को कंट्रोल करना था गाइस। डेस्टिनी आपकी लाइफ में ये ब्लेसिंग लेकर आने वाला थे, ये गुड फॉर्चून, ये ग्रेट फॉर्चून, ठीक है, ये मिरेकल आपकी लाइफ में लेकर आने वाले थे, लेकिन उसके लिए पहले आपकी एनर्जी को बैलेंस में लेकर आना बहुत ज़रूरी था। आपको तर्क के आधार पर समझाना बहुत ज़रूरी था, आपके इमोशंस को कंट्रोल में लेकर आना बहुत ज़रूरी था। कहाँ ना हो सकता है कुछ लोगों के मुखौटे उतरे होंगे, किसी के साथ आपका थोड़ा अलगा हुआ होगा, वो किस वजह से कि आपके इमोशंस आप कंट्रोल में कर लो, जज्बातों में ना बहो।
रीज़न होता है गाइस, हमें हर किसी बात को उतनी डीप समझने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि मालिक ने हमारे लिए कोई प्लानिंग की है तो हमें उनकी स्ट्रेटजी पर बिलीव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कुछ चीज़ें समय के साथ अनफोल्ड होती है, हमें उस टाइम के लिए छोड़ देना चाहिए। बस हमें अभी का पता है कि ये क्यों किया गया है, अभी ये सिचुएशन अगर क्रिएट की गई है तो क्यों क्रिएट की गई है। एक स्पेस बनाया है एक मिरेकल के लिए, एक ब्लेसिंग के लिए। हम्म, ये देखो मेरे शेर, सिक्स ऑफ वैंड्स का कार्ड, कहा ना नंबर फाइव फाइव की एनर्जी जो है ना बड़ी डीप मीनिंग दे जाती है गाइस। सपने पूरे करना, ख्वाब पूरे करना, इच्छाओं की पूर्ति करना, बड़ी सफलता का दिलवा देना, विक्ट्री। किसी भी मामले को लीगल इशू में अगर फंसे हुए हो वहां से बाहर निकलने की संभावना है, विक्ट्री मिलने की संभावना है। कोई भी आपकी लाइफ में कोई ऐसा मामला चल रहा है जहां पर आपको लग रहा है कि कोई आपको परिस्थितियों में उलझाने की कोशिश कर रहा है, कोई आपका मिसयूज़ करने की कोशिश कर रहा है, कोई आपके साथ गलत करने की कोशिश कर रहा है, शत्रुता का भाव रख रहा है, किस तरीके का भी अगर कोई युद्ध जैसी या कह कह सकते हैं कला कलेश जैसी परिस्थितियां बनी हुई है ना, उसमें विक्ट्री आपको मिलेगी, ये मानकर चलना। उसमें विक्ट्री मिलने की संभावना है, विक्ट्री मिलकर ही रहेगी। देखो कोई आपको हराने की ताक में हो और डिवाइन ने आपके इंतज़ार को दूर किया है और डिवाइन चाहते हैं आप जीतो, और जहाँ पर डिवाइन का सपोर्ट मिलता है वहाँ पर वो बंदा जीतता है, ये तो सबको पता है, है ना जी। नाइन ऑफ वैंड्स, इंतज़ार मत करो, अब किसी चीज़ का इंतज़ार मत करो। अभी मैं टाइम पीरियड भी बताती हूँ कि ये आपका गोल्डन समय कब शुरू हो रहा है या हो चुका है, है ना जी। ओके, बाकी ने तो साथ देना स्टार्ट कर दिया गाइस। यहाँ पर ग्रेट गुड फॉर्चून और यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून, भाग्य का किस्मत का साथ मिलना स्टार्ट हो चुका है। ये कार्ड और प्लस ये कार्ड साथ में आया है और मिरेकल का कार्ड आया है। डेफिनेटली गाइस भाग्य ने साथ देना स्टार्ट कर दिया है। कहते हैं ना कि उस सर्कल में आप प्रवेश कर चुके हो जो आपका गोल्डन समय लेकर आया, वो इंतज़ार तो आपका ख़त्म हो चुका है गाइस। कुछ कुछ शत्रुओं को आपने परास्त कर दिया है और कुछ शत्रु ऐसे हैं जिनका अपने आप डिवाइन जो है ना इनका हिसाब किताब करेंगे। ये आपके बस की बात नहीं है, ये डिवाइन पर छोड़ना, ठीक है ना। वहाँ पर आपको विक्ट्री मिल जाएगी, बस ये इतना दिमाग में रखना। कहा ना एक सर्कल का अंत हुआ है गाइस और नए सर्कल की स्टार्टिंग हो चुकी है, मतलब क्या है, ग्रेट फॉर्चून में आप प्रवेश कर चुके हो। ये लो आपके सवाल का जवाब आप भी खुद भी समझ सकते हो गाइस कार्ड्स के ज़रिए, कार्ड्स के ज़रिए कि जिस पर भी फोकस किया था ना आपने कि मुझे लाइफ में ये अचीव करना है, ये प्राप्त करना है, वो आपको प्राप्त हो रहा है। आपका गोल्डन समय स्टार्ट हो चुका है गाइस। अब कोई कहता ना उल्टी गिनती नहीं, शुरुआत हो चुकी है। जहाँ पर विक्ट्री मिले, जहाँ पर परिस्थितियाँ आपके काबू में आए, जहाँ पर आपका भाग्य साथ दे। हम्म?
इसके अलावा अगर मैं बात करूं कोई मिरेकल की या कोई विक्ट्री की आपकी लाइफ में छः हफ्तों में, ठीक है, या फिर दस दिन में, किसी के लिए ये भी हो सकता है गाइस कि या तो दस दिन में या फिर छः हफ्तों में आपके साथ कोई बड़ा मिरेकल होगा, डेफिनेटली होगा। कंफ्यूजन में मत रहना, आपकी मेहनत का कोई रिवॉर्ड मिलेगा आपको। हम्म? उम्मीद मत खोना गाइस, उम्मीद मत खोना, ठीक है। कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। कोई बड़ी गुड न्यूज़, कोई बड़ी ब्लेसिंग, कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी, कोई बड़ी सफलता, कोई नई शुरुआत, बिल्कुल इन्हें या तो छः हफ्तों में या फिर हो सकता है कुछ व्यूवर्स के लिए जो अपनी अगर इच्छा शक्ति प्रबल रखे तो उन्हें दस दिन में भी कोई मिरेकल देखने को मिल जाए, कोई भाग्य का इतना बड़ा साथ देखने को मिल जाए, ठीक है ना। कुछ चांस लूँ जिससे हमें और जानकारी मिले कि आपके लिए कौन सी ब्लेसिंग आ रही है, आपका गोल्डन समय आपके लिए क्या ब्लेसिंग लेकर आ रहा है। ओके, सबसे पहले मेरी नज़र इस पर गई है, ठीक है। ये डेंजर को, ये टॉवर मोमेंट को आपकी लाइफ से निकाल चुके हैं गाइस। कोई आपको लग रहा था किसी बुरी परिस्थिति में घिरने वाली संभावनाएं आपको लग रही थी, मालिक ने आपको उससे बचा लिया है। कैसी भी विकट परिस्थितियाँ क्यों नहीं थी, आपको उससे निकाल लिया गया गाइस। तो सबसे पहले इस बात का जश्न मनाओ कि आपकी लाइफ की कोई प्रॉब्लम आपकी लाइफ में आने वाली थी वो टल गई है, मुसीबत टल गई है, आपकी लाइफ में नहीं आएगी। आप अपनी यात्रा में चल पड़े हो। कोई कहा ना, कोई विश हो सकती है आपकी पूरी हो, कोई मुराद आपकी पूरी हो, जहाँ पर आपने कोई यात्रा का बोला है या किसी मंदिर या जिनको भी आप मानते हो उनके स्थल पर, धार्मिक स्थल पर जाने के लिए बोला है, वो समय आ गया गाइस कि आप वहाँ पर जाकर आओ, है ना। ये वाला ट्रैवल देखो, यात्रा का ही है ये भी कि आपकी यात्रा बहुत होगी, संघर्ष कम होने के बारे में भी है ये भी कार्ड। ये देखो दो दो टावर मूवमेंट, दो परिस्थितियां बुरी, दो मामलों को लेकर विक्ट्री आपको मिल रही है गाइस। दो मामले आपकी लाइफ के ऐसे चल रहे थे जिन्होंने आपको तोड़ कर रखा है और ये दोनों ही मसले एक साथ खत्म हो रहे हैं आपकी लाइफ से। एक साथ परिस्थितियाँ, बुरी परिस्थितियाँ जो थी ना वो आपकी लाइफ से निकल रही है। नवरात्रा तक में कोई बहुत बड़ी ब्लेसिंग आपको मिल जानी है गाइस। मुझे नहीं लगता कि आप, आपको अब इतना समय इंतज़ार करना पड़ेगा। हाँ, कभी भी हो सकता है आपकी लाइफ में मिरेकल, कभी भी चमत्कार हो सकता है। नवरात्र आपके लिए बड़ा विशेष रहेगा, माँ की आशीष आपको मिलेगी गाइस, ठीक है। दिवाली भी आपकी बहुत अच्छी बीतेगी क्योंकि कृपा यहाँ पर माता की आप पर बरस रही है। फिनेंशियल मैटर को लेकर भी देखना, अबंडेंस, प्रॉस्पेरिटी, ब्रेक थ्रू आपको कितना मिले, पहले जो आपने मेहनत की है उसका फल आपको कितना मिलता है।
ठीक है, नवरात्रा भी है आपके लिए स्पेशल, दिवाली भी आपके लिए स्पेशल है, ठीक है ना। बहुत बड़ी ब्लेसिंग आ रही है गाइस, मन को प्रसन्न करने वाली, खुशियों से भरने वाली, आपकी झोली को भरने वाली कोई ब्लेसिंग आपकी लाइफ में आ रही है। सीक्रेट है भाई, इसके बारे में कोई नहीं जानता, आपको भी नहीं पता है। कभी मुराद मांगी भी होगी, कभी कोई सपना संजोया भी होगा, आज भूल गए हो, मालिक को याद है कि आपने कभी क्या प्रेयर की थी, क्या प्रार्थना की थी। अब वो प्रार्थना के फलीभूत होने का समय आया है। कहा ना, wheel of fortune, the world और ग्रेट फॉर्चून का कार्ड, एक साथ तीन किस्मत के कार्ड आए हैं जो साथ देते हैं, तो भाग्य तो उदय हुआ ही है ना गाइस। ट्रांसफॉर्मेशन जो यहाँ पर भी आया, ट्रांसफॉर्मेशन बन रहा है आपका, बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन बन रहा है, ठीक है ना। ओके, ये है कैट की एनर्जी, जो हर तरीके की उलझी हुई परिस्थिति और नेगेटिविटी थी ना, उसको आपकी लाइफ से लेकर जा रही है। कि जो टावर मूवमेंट के दौरान आपकी लाइफ में नेगेटिविटी उत्पन्न हुई थी, उन सारी नेगेटिविटी को निकाल कर रिकवरी आपकी लाइफ में की जा रही है। हम्म? ये देखो, आपके मेहनत के फल आपको मिलने हैं गाइस। कहा ना, पहले नहीं मिले मैम, बहुत परेशान हुए थे, बहुत परेशान हुए, लेकिन अब एक साथ मिल रहे हैं जैकपॉट की तरह। जैकपॉट ही है गाइस, देखो एक नहीं दो नहीं तीन कार्ड किस्मत के, ऊपर से ये सिक्स ऑफ बैंड्स का कार्ड और आर्किन ये मिरेकल का कार्ड आया है, तो डेफिनेटली मिरेकल के बनने की संभावनाएं हैं, बनेगा ही बनेगा। Okay, oh my god, sorry. Angels का सपोर्ट गाइस, किसी अनजान पावर का जिन्हें आप नहीं जानते, कोई पावर है गाइस, कोई डिवाइन पावर है जो हमेशा हर पल आपके साथ रहते हैं। इनका सपोर्ट आपको बहुत मिलेगा। आपके अच्छे कर्म का रिवॉर्ड है कि इन्होंने कभी भी आपको अकेला नहीं छोड़ा है, हर एक सिचुएशन में ये आपके साथ रहे हैं। कि किसी बुरी परिस्थिति में आप घिरने वाले थे, लेकिन मालिक ने आपको बचाया है, एंजल्स ने आपको बचाया है। कोई एंजल्स डिवाइन की पावर आपके साथ रहती है, हमेशा रहती है, एनी टाइम रहती है। अभी रीडिंग को पॉज करके सबसे पहले इनको धन्यवाद करो कि जो भी डिवाइन की पावर मेरे साथ रहती है, आपको तहे दिल से शुक्रिया। आप हमेशा मेरे साथ रहना, मेरे गम में दुख में मेरे साथ रहे, मेरी खुशी में भी मेरे साथ रहना, जो मिरेकल मेरी लाइफ में आ रहा है। आपको थैंक यू सो मच और I love you so much, है ना जी। ये पहले कहो एंजल्स, आपकी खुशी में वो बहुत खुश होने वाले हैं गाइस। इनको पता है कि आपकी लाइफ में क्या ब्लेसिंग आने वाली है। आपसे ज़्यादा खुशी इनको हो रही है क्योंकि इन्होंने आपकी तकलीफ देखी है ना, अब हंसता मुस्कुराता हुआ चेहरा देखेंगे ना तो इनकी भी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। मालिक भी बहुत खुश होते हैं गाइस अगर हम खुश होते हैं, है ना। तो ये एंजल्स की खुशी भी आप देखना, ये आपको फील हो गया, आपका आपका मन जो है ना ये बड़ा प्रसन्न होने लगेगा। या फिर आपके सामने ये बर्ड्स कहते हैं ना खेलते खेलते वगैरह नजर आएगी, या फिर डॉगी वगैरह या जीव वगैरह होंगे ना, आपको पता चलेगा कि ये खेल रहे हैं, कुछ खुशी मना रहे हैं, है ना। ये आपकी खुशी में खुश होने की प्रतिक्रिया बता रहे हैं गाइस। ये देखो, विश का पूरा होना, सपोर्ट मिलना मालिक का, ट्रू लव की एंट्री आपकी लाइफ में होना गाइस। ट्विन फ्लेम जर्नी में हो तो डेफिनेटली यूनियन होने की संभावना है, अगर नो कॉन्टैक्ट में हो तो रीयूनियन होने की संभावना है। कैसी भी परिस्थिति क्यों नहीं बनी है गाइस, आपका फिटेड जो डिवाइन काउंटर पार्ट है उनके साथ ही आपका रिश्ता बनना, ठीक है। उलझनों में नहीं जाना या फेक रिलेशनशिप में नहीं जाना, मालिक ऐसी स्थिति में आपको जाने ही नहीं देंगे, है ना। आपके लिए ट्रू लव लिखा हुआ है तो डेस्टिनी कैसे भी करके आपके भाग्य आपका साथ देगी और आपका ट्रू लव आपकी लाइफ में आने वाले हैं। ट्विन फ्लेम सोलमेट जर्नी में हो तो आपके डिवाइन काउंटर पार्ट आपको मिलने वाले हैं। ये इंतज़ार खत्म हो रहा है। शादी की संभावनाएं, कछुआ ये ये कहता है धीरे धीरे सही लेकिन स्टेबिलिटी मिल जाना और सफलता मिल जाना। लास्ट में कहता है ना कि झंडा गाड़ देना, जीत फतेह निर्धारित कर देना, बिल्कुल वही बात, बहुत बड़ी सफलता के बारे में कहते हैं, ठीक है। जो बहुत धीरे धीरे मिली है लेकिन मिली है तो बड़ी सफलताएं मिली है, स्टेबिलिटी मिली है, स्थिरता के बारे में बताते हैं, ठीक है ना जी। तो बहुत अच्छी रीडिंग आई है, इसको क्लेम करना और मालिक से यही प्रे करना कि मालिक ये रीडिंग हमारी लाइफ में फलीभूत हो जाए, हमें विक्ट्री मिले। मेरा देखो गला भी बैठ गया <laughs> मेरे गले के भी क्या हाल हो गए। सच में बहुत अच्छी रीडिंग आई है गाइस और ये फलीभूत होगी, ठीक है ना जी। तो गाइस ये थी आज की रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।